To import apple in India, apple apple सेब, खाने वाला सेब, fruit, apple fruit, apple mobile नहीं, apple सेब यानी फ्रूट आप कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं इंडिया में, इंपोर्ट करके कैसे आप नाइन लाख रुपीस हर शिपमेंट में कमा सकते हैं, पूरा डिटेल आपके लिए लिख के लेके आया हूं। आपका वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, इसको ध्यान से जरूर देखिए, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स यही देख लेते हैं कि किस तरीके का जो apple है इंडिया में ज़्यादा इंपोर्ट होता है, अलग अलग कंट्री से, चाइना से, यूएस से बहुत ज़्यादा इंपोर्ट होता है। सो, इस तरीके का जो apple है, ये apple जो रेड कलर का, रेडिश कलर का जो बढ़िया रेड कलर का जो apple है, ये ज़्यादा इंडिया में इंपोर्ट होता है और यहाँ पे लोग इसको बढ़िया चाव से खाते हैं, क्योंकि इंडिया में आ, हमारे पास जम्मू कश्मीर में और हिमाचल प्रदेश में ही हमारे पास apple होता है और पूरी कंट्री को apple खाना रहता है। वो भी हमारे पास विंटर में आता है, यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन तीन महीने में हमारे पास apple हमारा खुद का होता है। बाकी रेस्ट ऑफ द मंथ पूरे साल भर हम apple को इंपोर्ट कर करके ही खाते हैं, क्योंकि हमारे पास क्वांटिटी बहुत कम है और बाकी हमारे पास कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है, सो हमें इंपोर्ट करना ही पड़ता है। सो इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्ट ड्यूटी भी देनी पड़ती है, जो कि इसमें आपको थर्टी सेवेंटी फाइव परसेंट तक का इंपोर्ट ड्यूटी लग रहा है। इसमें जी सोशल वेलफेयर सरचार्ज भी आपको लग जा रहा है, जो कि आपको दस परसेंट लगता है। इसमें gst भी आप लग रहा है, खाने पीने का सामान है तो gst बारह परसेंट लग रहा है, सॉरी पाँच परसेंट इसमें gst लग रहा है, खाने पीने का सामान है तो। अगर मैं बात करूं आगे नेक्स्ट, उससे पहले बता दूं बेसिकली जो हमारा ट्रेनिंग होता है Online भी होता है, ऑफलाइन भी होता है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको सिखाते हैं कि आप बायर कैसे फाइंड करते हैं, सप्लायर कैसे फाइंड करते हैं, सप्लायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं उसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, पेमेंट टर्म क्या होता है, इनको टर्म क्या होता है, मेरे से पेमेंट टर्म क्या है, कस्टम क्लियरेंस कैसे होता है, अपना प्रॉफिट मार्जिन कैसे इंक्रीज करते हैं, पूरा डिटेल में आपको रिसर्च कराते हैं। सत्रह सालों में जो कर करके हमने सीखा है वो सारा कुछ ही दिनों में आपको सिखा देते हैं। आपको हंड्रेड परसेंट ट्रेन करने की गारंटी रहती है और ट्रेनिंग के बाद में आपके पास में हेल्प डेस्क सपोर्ट भी रहता है जिसका आप यूटिलाइज करते हैं। अगर मैं बात करूं नाइन लाख रुपीज हर शिपमेंट से आप कैसे कमाएंगे, apple import करके, सेब इंपोर्ट करके। सो जब आप इसको खरीदते हैं नाइंटी रुपीज से वन टेन रुपीज पर केजी इसे आपको मिल जाएगा सप्लाई इसकी। और इसको आप मैक्सिमम प्राइस भी लेते हैं कि एक सौ दस रुपए में आपने खरीदा एक कंटेनर पच्चीस टन का, तो twenty seven point five lakh rupees का आपका कंटेनर हो गया। और एक लाख रुपए में ऐड कर लेता हूं हमेशा की तरह जो आपका लोकल खर्चे होते हैं, यानी कस्टम क्लियरेंस का खर्चा, लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, लोकल ट्रांसपोर्टेशन का या लोकल गुड्स इंश्योरेंस का खर्चा, वो सब खर्चे सत्तर से अस्सी हजार रुपए होते हैं, उसको मैं वन लाख रुपीज लिख लेता हूं इजी कैलकुलेशन के लिए। सो ये हो गया twenty seven point five zero plus one lakh, यानी twenty seven, twenty eight point five zero मेरा फाइनल इसका बाइंग प्राइस हो गया। अब इसमें कुछ गवर्नमेंट को इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ती है। सो वो टोटल ड्यूटी मैंने येलो कलर में आपके लिए यहाँ पे लिखी है, जो कि टोटल ड्यूटीज होती है आपकी 90 परसेंट नाइन्टी परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी, अलग अलग तरीके की ड्यूटी यानी सोशल वेलफेयर सरचार्ज, gst या फिर आपके बेसिक इंपोर्ट ड्यूटी, सब टोटल मिला के 90 परसेंट तक का लग जा रहा है। तो उसमें रुपीज में बात करें मॉनेटरी फॉर्म में 24.75 लाख रुपीस का टोटल ड्यूटी पे करना पड़ेगा इंक्लूडिंग gst. सो वो अगर फाइनल बाइंग प्राइस देखें सो 27.5 लाख रुपीस प्लस 1 लाख रुपीस प्लस 27.75 लाख रुपीस, ये हो जाता है 53.25 लाख रुपीस, यानी तिरपन लाख रुपए का नया या आपका फाइनल बाइंग प्राइस हो जाता है। अब इसको आप इंडिया में सेल करते हैं तो जो इंपोर्ट किए हुए इंपोर्टेड एप्पल्स होते हैं उनका क्या रेट चल रहा है इंडिया में, सो वो चल रहा है ढाई सौ रुपए से दो सौ साठ रुपए, तीन सौ रुपए में आपको लोकल में रिटेल में मिलेगा, तीन सौ साढ़े तीन सौ में, और दो सौ से ढाई सौ, ढाई सौ से दो सौ साठ रुपए तक भी चलता है ये बल्क में। तो अगर मैं इसका मिनिमम प्राइस यानी ढाई सौ रुपये लेके भी चलता हूँ, पच्चीस टन आप इसका माल बेचते हैं तो sixty two point five zero lakh rupees का आपका सामान बिकता है, पच्चीस टन का माल apple india में। अगर मैं बात करूं इसका टोटल फाइनल नेट बेनिफिट कितना हुआ सर वो बताइए। सो नेट बेनिफिट के लिए माइनस कर देते हैं 62.50 लाख रुपीस माइनस 53.25 लाख रुपीस, ये हो जाता है 9.25 लाख रुपीस। हर कोई इंपोर्टर, एक एवरेज इंपोर्टर भी 9 लाख रुपीस का इंपोर्ट करके आप पैसा कमा सकते हैं apple को इंपोर्ट करके। डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो बेसिक डॉक्यूमेंट्स जो रहते हैं, मैंडेटरी डॉक्यूमेंट यानी आईसी इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड वो आपको लग जाता है, gst आपको लग जाता है, प्री इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट आपको लग जाता है, एडी कोड रजिस्ट्रेशन आपको लग जाता है, आपको बीएल लग जाता है, bill of lading. Original bill of lading के बिना आप इंपोर्ट नहीं करा सकते, कस्टम क्लियरेंस नहीं करा सकते, या तो टेली रिलिक से कराएंगे उसमें सरेंडर करना पड़ेगा बिल को, या ओरिजिनल फॉर्म में बिल ऑफ लेडिंग चाहिए। या इसलिए आपको आप देखते होंगे कि bill of lading original form में मोर देन वन आपको दिए जाते हैं। अब सप्लायर की बात करें कि कहां से खरीदे वो बताइए सर, जो टॉप ट्रस्टेड सप्लायर है टॉप फाइव कंट्रीज में सप्लाइंग की सबसे पहले पायदान पे चाइना आता है। चाइना में भी ठंड काफी होती है और काफी टाइम तक ठंड होती है, कोल्ड होता है। तो चाइना और यूएस दो ही कंट्री ऐसी जहां पे अच्छे apple होते हैं, अच्छी क्वालिटी के और कलरफुल होते हैं। सो बेसिकली 329 मिलियन यूएस का चाइना एक्सपोर्ट कर रहा है, चाइना से खरीद सकते हैं। सेकंड नंबर की बात करें तो सेकंड नंबर पे इटली आता है। इटली में भी ठंड होती है, इटली 294 मिलियन यूएस का पर ईयर एक्सपोर्ट कर रहा है। यूएसए नंबर थ्री पे आता है, यूएसए 280 मिलियन यूएस का पर ईयर apple एक्सपोर्ट कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, आप उससे ले सकते हैं। फोर्थ नंबर की बात करें तो फोर्थ नंबर पे यहाँ पे न्यूजीलैंड आता है जो कि 262 मिलियन यूएस का पर ईयर एक्सपोर्ट कर रहा है apple का। अगर मैं बात करूं चीले की, चीले भी यहाँ पीछे नहीं है, 134 मिलियन यूएस का पर ईयर apple एक्सपोर्ट कर रहा है, उससे आप खरीद सकते हैं। एचएस कोड की बात करूं, क्योंकि आप इंपोर्ट करें एक्सपोर्ट करें एचएस कोड तो आपको लगता ही लगता है। तो जीरो एट नंबर चैप्टर में फ्रूट्स आते हैं, ड्राई फ्रूट हो या फ्रेश फ्रूट्स हो, किसी तरह का भी कोई भी फ्रूट हो तो जीरो एट नंबर चैप्टर में आता है और इसका सब चैप्टर जीरो एट है और इस तो इसका एचएस कोड हो जाता है zero eight zero eight one zero वन जीरो, इसको आप इजीली रिसर्च भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं इंपोर्ट प्रोसेस की, तो सभी प्रोडक्ट के लिए इंपोर्ट प्रोसेस सेम है कि पहले आपको, अ, प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको सप्लायर फाइंड करना है, और जब आप सप्लायर फाइंड कर लेते हैं, या तो आप, अ, जो टोटल 15 मेथड्स बताए जाते हैं आपको सप्लायर फाइंड करने के लिए, वो सारे आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए जो ट्रेनिंग में आपको सिखाया जाता है। अगर उतनी मेहनत भी आपको नहीं करनी हो, टाइम कंज्यूमिंग आपको लग रहा है, तो आप, आपके पास पैसा है, पका पकाया माल आपको रेडीमेड आपको लिस्ट चाहिए, तो आप वोल्जा का डाटा ले सकते हैं। हमने भी वोल्जा का सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है, आप भी वोल्जा का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। पैसा फेंको तमाशा देखो, आप वोल्जा का डाटा ले सकते हैं। आप अकेले लेने जाते हैं तो आपको महंगा पड़ता है, और जब आप, अ, हमारे स्टूडेंट के साथ में शेयर बेसिस पे लेते हैं तो आपको सस्ता पड़ता है। तो आप वोल्जा का डाटा लीजिए और बायर को आप जब सप्लायर का आपने फाइंड कर लिया, उसके बाद उसको वेरीफाई कीजिए। जो टोटल आपको ट्रिक्स बताई हुई है वो सारी आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए। सप्लायर को कन्विंस कीजिए कि कैसे वो आपको सस्ता माल देगा, वो आप सारी ट्रिक इंप्लीमेंट कीजिए जो ट्रेनिंग में आपको सिखाया है। उसके बाद आप इंपोर्ट ड्यूटी पे कर दीजिए, gst पे कर दीजिए, और ये इंपोर्ट का प्रोसेस हो गया पूरा कंप्लीट। अगर मैं बात करूं टॉप कंपटीटर कंट्रीज की, यानी वो कौन-कौन सी टॉप 5 कंट्रीज है जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जो कि बहुत ज्यादा, क्योंकि वहां तो apple होती नहीं, ठंड नहीं होती, वहां तो गर्मी होती है, रेगिस्तान ही है। सो यूएई, दुबई यानी यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी 236 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है, अ, सेब का, apple का। साउथ को अफ्रीका, साउथ अफ्रीका की बात करें, साउथ अफ्रीका भी 196 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है apple का, सेब का। अगर मैं बात करूं थर्ड नंबर की साउथ कोरिया, साउथ कोरिया भी 147 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है apple का, सेब का। अगर मैं स्विट्जरलैंड की बात करूं तो स्विट्जरलैंड भी 127 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है apple का, सेब का। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट थाईलैंड की, जो कि हमारा राइस में कंपटीटर है, थाईलैंड भी यहां पीछे नहीं, थाईलैंड भी 125 मिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है apple का, सेब का। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद है जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर उस इंडियन को शेयर कीजिए जो कि जॉब कर रहा है, business में आना चाहता है, जॉब कर रहा है, डायरेक्ट इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है, और कोई लोकल में ट्रेडिंग कर रहा है या लोकल में कुछ बेच रहा है, खरीद रहा है apple, उनको भी आप इसको सबको शेयर कीजिए। हो सकता है किसी का इससे काम बन जाए। और आपको, अ, मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं, तो हम इंतजार करेंगे कमेंट बॉक्स में आपका। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे आपको चाहिए वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्योंकि आपके कमेंट में बड़े चाव से अपने दिल की गहराइयों से पढ़ता हूं और उनको रिप्लाई करने की भी कोशिश करता हूं जैसे जैसे मुझे समय मिलता है। और हमेशा की तरह आप, अ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का एक्सपोर्ट बढ़-, या इंपोर्ट बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.
Subscribe our channel and hit the bell icon for all notifications. Thank you.